दिवाली का त्यौहार हुआ ख़त्म। अब बारी है बहुत सारे सामान को पैक करके रखने की, जिससे कि अगली दिवाली पर हम फिर से इस्तेमाल कर सकें। जो वेस्ट मटेरियल है वो तो हम लोग धीरे धीरे करके अपना Jugaadubesty पर इस्तेमाल करते ही रहेंगे, पर बहुत सारा सामान हमारा यहाँ पर रीयूज़ होगा, यानी कि अगले साल इस्तेमाल भी होगा। नमस्कार, Jugaadubesty पर आप सभी का ढेर सारा स्वागत। बिजली वाली झालर जो भी थी उसको तो हम लोग जस का तस निकाल के पैक करके रख देंगे, पर अगर इस तरह की बैटरी वाले दिए आपने लगाए थे तो इनको रखने से पहले एक सावधानी आपको ज़रूर रखनी है। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपकी बैटरी पूरी डिस्चार्ज ना हुई हो, तो अगले साल आपकी यही बैटरी यही दिए काम आएंगे। बस आपको करना क्या है, इनको ऐसे ही अगर आप जस का तस रख देंगे तो अगले साल ये दिए आपके काम नहीं करेंगे, बैटरी आपकी पड़े पड़े ख़राब हो जाएगी। तो इन दियों को आप यहाँ से खोलेंगे, कोई भी नुकीली चीज़ लेंगे, जैसे कि मैंने चाकू लिया, चाकू की नोक से धीरे धीरे इसको अलग करेंगे तो दोनों पार्ट्स अलग हो जाएंगे, है ना। अब देखिए इस नीचे वाले पार्ट में यहाँ पर लगी है बैटरी, इसमें तीन बैटरीज लगी हुई हैं, तीनों को मैं निकाल दूँगी। तो अब ये हमारा ये दिया अगले साल भी काम आएगा, यानी कि इन बैटरीज में अगर दम है तो अगले साल यही सेम बैटरी काम करेगी, पर अगर बैटरी डिस्चार्ज हो गई है तो अगले साल इन्हीं दियों में नई बैटरी हम लोग डाल सकते हैं। देखिए सारे दियों से मैंने बैटरीज अलग कर ली, अब इनको मैं पैक करके रख दूंगी अपने इस डिब्बे में। बैटरी के साथ अगर आपने रखा तो याद रखिए आपके दिए पक्का ख़राब हो जाएंगे, अगले साल नहीं जलेंगे, बैटरी ख़राब हो जाएगी। इसलिए बैटरीज को मैंने निकाल के अलग इस डिब्बे में रख दिया, अगले साल इसमें फिर से फिट कर दूंगी। तो फिर से हमारे दिए उसी तरह से काम करेंगे जैसे इस साल काम किए। अब हाँ, बैटरी डालनी कैसे, जैसे हमने निकाली थी ठीक उसी तरीके से हमें डालनी है। जहाँ पर ये तीन बैटरीज लगी हैं हम लोग सीधा डालेंगे, उल्टा नहीं डालेंगे, प्लस माइनस का ध्यान रखेंगे और दोनों साइड ये जो पतले पतले वायर लगे हैं उनका भी ध्यान रखेंगे कि दोनों कनेक्टेड हैं भी या नहीं। बस अगले साल ये दिए फिर से आपके गार्डन में, आपके घर में ज़रूर टिमटिमाएंगे। छोटी-छोटी सावधानियां अगर हम बरतते हैं तो हम छोटी-छोटी चीज़ों को भी लंबे समय तक इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप भी इसी तरह से संजो कर रखिए, दोबारा फिर इस्तेमाल करिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, सभी को शेयर करिए और चैनल का हिस्सा बनिए। धन्यवाद।